Hi all my Starseed triple nine family, welcome back to my YouTube channel. उम्मीद करते हो गाइज आप सब अच्छे होंगे एंड पॉजिटिव होंगे, साथ ही साथ पॉजिटिव अफर्मेशंस भी आप लोग देते रहोगे। तो यस, कहीं ना कहीं आज की जो रीडिंग रहेगी, जैसे कि आपने थंबनेल में देखा है, आज हम देखने वाले हैं कि who is destined for you, आपके भाग्य में कौन है। ओके, तो ओवरऑल यहाँ पर फ्यूचर स्पाउस की रीडिंग करने वाले हैं, ठीक है। सो जो भी आपके भाग्य में है, जो भी आपके डेस्टिन में है, वो हम चेकआउट करेंगे, तो उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स भी देखेंगे, साथ ही साथ उनका आगमन आपके जीवन में कब, कब होगा, कैसे होगा, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पर देखेंगे, ठीक है। साथ ही साथ उनके कुछ इनिशियल्स भी देखेंगे एंड कुछ ना, अ, फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स भी देखेंगे हम लोग, ठीक है गाइज। तो यहाँ पर ना आपके मैंने डेट ऑफ बर्थ्स रखे हुए हैं, ठीक है। पाइल नंबर वन ये रहेगा मेरे लेफ्ट हैंड साइड पर। सो ये डेट ऑफ बर्थ है। अगर आप डेट ऑफ बर्थ से नहीं पिक कर पा रहे हो तो यहाँ पर मैंने क्रिस्टल्स भी रखे हैं, कुछ ब्रेसलेट्स रखे हैं, ठीक है। सो पाइल नंबर वन के लिए ये टाइगर आई ब्रेसलेट है, ये बहुत ही ब्यूटीफुल टाइगर आई ब्रेसलेट है, ठीक है। ये पाइल नंबर वन रहेगा। एंड पाइल नंबर टू में ये डेट ऑफ बर्थ है एंड यहाँ पर मैंने ब्रेसलेट रखा हुआ है, वो है seven chakra with lava, uh, bracelet है। साथ ही साथ यहाँ पर ईविल आई भी है गाइस, ठीक है। ये हमसा हैंड बोलते हैं इसे, ओके। सो ये भी एक ब्यूटीफुल ब्रेसलेट है, ठीक है। मैं कोई भी ब्रेसलेट का बिजनेस नहीं करती हूँ गाइस, ओके। ये मैंने तब परचेस किया था जब मैं tarot रीडिंग्स नहीं कर रही थी, जब मैं स्पिरिचुअलिज्म में नहीं आई थी, तब मैंने ब्रेसलेट परचेस किया था, ठीक है। ये ब्रेसलेट जो है कहीं ना कहीं मैं यूएस से मंगवा चुकी हूँ, ठीक है। ये भी बहुत ही अच्छा ब्रेसलेट है, ठीक है। एंड ऐसा कहा, कहते हैं, ऐसा कहा जाता है कि क्रिस्टल्स हमें चूज करते हैं, हम क्रिस्टल्स को चूज नहीं करते हैं, क्रिस्टल्स हमें चूज करते हैं, ठीक है। तो यस, चलिए देखते हैं फ्यूचर स्पाउस के चलते रीडिंग। हाँ, इससे पहले ना कुछ एनर्जीज मैं लेना चाहूंगी pile number one and pile number two के लिए, सो that ना मुझे क्लैरिटी मिले कि अभी आपकी जो लाइफ है कहाँ पर है with relates to your marriage, to marriage and शादी, ओके। एंड यस गाइज, ये, ये जो रीडिंग रहेगी ओनली फॉर सिंगल्स है, ठीक है। ये रिलेशनशिप वालों के लिए नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ सिंगल्स के लिए है कि आपका destined partner कौन है, आपके भाग्य में कौन है, ठीक है। तो मुझे कहीं ना कहीं ऐसा, अ, ऐसा इंट्यूशन मिला है कि सिंगल्स लोग जो है ये काफ़ी परेशान है अपने लाइफ में, अपने स्पाउस को लेकर, अपने future partner को लेकर, ठीक है। तो ये पाइल नंबर वन कार्ड रहेगा, ये पाइल नंबर टू है, ठीक है। ये आपकी एनर्जी मुझे बयां करेगी। तो लेट्स सी, पाइल वन से शुरुआत करते हैं हम। Let's see who is in your destiny, who is your destined partner, कौन है आपके भाग्य में। Hello my pile one people. So अगर आपने ये वाले डेट ऑफ बर्थ को चूज करा है गाइस, ओके, जो कि ये वाले हैं, मैं दिखा देती हूँ। और साथ ही साथ अगर आपने ये टाइगर आई क्रिस्टल को चूज करा है, जो कि ये पाइल नंबर वन है, And welcome on your reading. तो आज हम देखने वाले हैं कि who is destined for you. Okay, आपके भाग्य में कौन है, जो कि मैं सिंगल्स के लिए रीडिंग लेकर आई हूँ, ठीक है। सो आपके फ्यूचर स्पाउस के रिलेटेड हम रीडिंग देखने वाले हैं। तो जो भी यहाँ पर मुझे डिटेल्स मिलेंगे आपके फ्यूचर स्पाउस के चलते, मैं सारी चीज़ें यहाँ पर बताने की कोशिश ज़रूर करूँगी। ओके, साथ ही साथ कुछ फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स भी हम लोग देखेंगे, साथ ही साथ कुछ इनिशियल्स भी हम लोग उनके देखने वाले हैं गाइज, ठीक है। पाइल नंबर वन पीपल, मुझे कहीं ना कहीं ना आपकी एनर्जी ऐसे फील हो रही है गाइज कि आप लोग ना शिद्दत से किसी पर्सन को मांग तो रहे हो, लेकिन ना आपके लाइफ में ना मैरिज के चलते बहुत ज़्यादा कार्मिक फेजेस चल रहे हैं या फिर चल रहे थे। पाइल नंबर वन, ओके, मुझे नहीं पता गाइज, लेकिन एनर्जी मुझे फील हो रही है। नो डाउट सिंगल्स के लिए रीडिंग है, यहाँ पर आप डिवोर्स्ड हो सकते हो, एज आपका ज़्यादा हो सकता है, ठीक है, thirty plus, thirty five plus, forty plus, forty five, fifty plus भी मुझे यहाँ पर नज़र आ रहे हैं गाइज कि आप लोग ना मैरिज के चलते ना काफ़ी एक उतार चढ़ाव देखते हो गाइस। ओके, उतार चढ़ाव देखते हो, मतलब ना हो सकता है कि रिलेशनशिप सबका बार बार टूटा हुआ है, रिश्ता आपका टूटा हुआ है, रोका टूटा है, शादी टूटी है, ठीक है। ये कहीं ना कहीं मैसेजेस मुझे मिल रहे हैं गाइस। यहाँ पर ना हो सकता है किसी औरों की वजह से हो सकता है पाइल नंबर वन कि आपका रिश्ता बार बार टूटा हुआ है। यहाँ पर ना टाइगर आई का क्रिस्टल है, आपने चूज करा है, दैट मीन्स ना कहीं ना कहीं आ, ना बुरी नज़र लगना, ईविल आई, ये भी मुझे नज़र आ रहा है guys pile number one people, ठीक है। कुछ कुछ लोग हैं पाइल नंबर वन के लाइफ में कि आपका अच्छा नहीं देखा, नहीं देख देखते हैं लोग, या फिर ना कहीं ना कहीं ना बुरी नज़र आपके रिलेशनशिप में लगती है, या फिर ना कोई भी रिश्ता आपकी तरफ आता है तो बुरी नज़र लगती है। And that's why pile number one हो सकता है कि अभी तक आप लोग सिंगल्स ही हो, ठीक है। रिश्ता आपका टूटा हुआ है, शादी टूटी हुई है, विडो भी हो सकते हैं पाइल नंबर वन के लोग कुछ, एंड ना ये दूसरों के इंटरफेरेंस की वजह से हो सकता है पाइल नंबर वन। ये कुछ व्यूअर्स के लिए मैसेजेस है गाइज, ओके। या दूसरों का इंटरफेरेंस हो सकता है, या फिर आपके कुछ कड़वे अनुभव रहेंगे, आपके घर वालों के कुछ कड़वे अनुभव रहेंगे, तो इसके चलते ना पाइल नंबर वन मुझे नहीं दिख रहा है कि आप लोग ना आ, शादी के लिए कुछ उम्मीद कर रहे हो, या फिर हो सकता है कि आप लोग ना रिश्ते देख देख कर, रिलेशनशिप देख देख कर आप लोग थक चुके हो guys, okay. And that's why अभी आप लोग सिंगल्स हो यहाँ पर पाइल नंबर वन, ठीक है। सिंगल्स के लिए रीडिंग है ये, रिलेशनशिप वालों के लिए रीडिंग नहीं है गाइस, लेकिन आप लोग यहाँ पर कंप्लीटली सिंगल्स ही मुझे दिख रहे हो गाइस, ओके। तो लेट्स सी, हम एनर्जी से भी कार्ड, एनर्जी कार्ड से भी हम लोग देखते हैं, इस एनर्जी से भी देखते हैं कि क्या निकला है आपके लिए। ओके, देखिए एट ऑफ वाटर है, that is eight of cups का कार्ड है, सर्चिंग, एम्पावरमेंट एंड फुलफिलमेंट। मैंने कहा था गाइस यहाँ पर पाइल नंबर वन पीपल आप लोग ना आ, शादी के चलते काफ़ी टूटे हुए एनर्जी में मुझे दिख रहे हो गाइस, टूटे हुए एनर्जी। यहाँ पर बहुत सारे व्यूअर्स ऐसे भी हो सकते हैं कि आप लोगों ने ना शादी के चलते आप लोग रेडी नहीं हो, मतलब ना आ, मतलब जिस तरीके से जिस टाइम पर आपको मिलना चाहिए था ना, उस टाइम पर आपको नहीं मिला है कोई पर्सन, या फिर मिलने के बावजूद भी हो सकता है कि आपसे दूर चला गया है, आप दूर हो गए हो, ठीक है। एंड आप उस रास्ते पर जा रहे हो कि जहां पर अभी आप सोच रहे हो कि यार मुझे अकेला ही रहना ठीक है, ओके। क्योंकि यहाँ पे ना आपकी लाइफ में मैरिज के चलते रिलेशनशिप के मामले में ना सारे जो कप्स हैं वो खाली हैं, खाली होकर गिर चुके हैं गाइस, गिर चुके हैं, ठीक है। मतलब इमोशनली आप काफ़ी ड्रेन आउट हो चुके हैं, उम्मीद आप नहीं कर रहे हो पाइल नंबर वन पीपल, लेकिन आप फिर भी फिर भी आस लगा रहे हो, फिर भी आप लोग दुआ कर रहे होंगे। ये आपके लिए नहीं हो सकता, आपके फैमिली मेम्बर्स के लिए हो सकता है। आपके फैमिली मेम्बर्स कुछ पूजा पाठ आपके लिए कर रहे हैं, दुआ मांग रहे हैं कि आपके लिए अच्छा रिश्ता आए, अच्छा प्रपोजल आए। पाइल नंबर वन, यहाँ पर कुछ व्यूअर्स ऐसे हो सकते हैं कि आप लोगों का रिश्ता टूटा हुआ है, जैसे कि मैंने कहा रिलेशनशिप टूटा हुआ है, एंड ये एक नहीं है, मल्टीपल टाइम्स है गाइज, ओके, बार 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 है, ठीक है। एंड यही यही वजह है पाइल नंबर वन कि आप लोग इंटरेस्टेड मुझे नहीं दिख रहे हो, ओके। आप लोग किसी रिश्ते की तरफ नहीं देख रहे हो, मतलब ना है आते रहेंगे, पर जैसा होना चाहिए ना, जैसा आपको मिलना चाहिए वैसा नहीं मिल रहा है गाइस। मन आपका बार बार टूट जाता है किसी भी रिश्ते को लेकर, किसी भी प्रपोजल को लेकर, क्योंकि आपके मन के मुताबिक कोई भी रिश्ता नहीं आ रहा है फॉर माय सिंगल व्यूवर्स, ठीक है। यस, काफ़ी ठोकर आपने देखा हुआ है पाइल नंबर वन आपके आ, शादी के इस जर्नी में, ठीक है। शादी तो होते होते रहती है पाइल नंबर वन, तो कुछ व्यूवर्स के आ, लिए मैसेज मिला है मुझे, ठीक है। शादी होते होते रहती है, बात बनते बनते बिगड़ जाती है, ठीक है, रिश्ते आते नहीं हैं या फिर आपके दरवाजे पर आकर चले जाते हैं, आपको ठुकराते हैं, एंड इसी के चलते ना आप लोग अंदर से टूट चुके हो पाइल नंबर वन। ये आपकी एनर्जी है गाइस, ओके, आपकी एनर्जी है। नो डाउट यहाँ पर ना कुछ कार्मिक फेजेस भी हो सकते हैं कुछ व्यूअर्स के लिए, जैसे कि मैंने कहा कि कभी-कभी बहुत अच्छा होता है एंड धड़ाम से सारी चीज़ें गिरने लगती है पाइल नंबर वन, ठीक है। ये आपके शादी के प्रस्ताव के लिए चल रहा है या फिर ना शादी के मामले में ये सारी चीज़ें चल रही है, घट रही है आपके जीवन में, ठीक है। तो क्विकली देखते हैं गाइज कि आपकी शादी किससे होने वाली है। Pile number one people, let's see guys, okay, who is destined for you pile number one people, who is destined for you pile number one, आपके भाग्य में कौन है गाइज, ठीक है। नो डाउट आपकी यहाँ पर उम्र ज़्यादा रहे, फिर भी हम देखते हैं कि who is destined for you pile number one. देखिए सिक्स ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, okay. Then you have here, और देखिए किंग ऑफ पेंटिकल्स है, wow, pile number two, eight of wands है, ओके। पहली चीज़ मुझे ऐसे दिख रही है guys pile number one people, see आप बिलीव करो या ना करो, लेकिन अभी अभी जो आपकी स्टेज है ना, अभी आपके लाइफ में कोई पर्सन है जो आपके लिए सीरियस हो सकता है। सी नो डाउट आप लोग इससे बात करते रहोगे या फिर या फ्रेंड हो सकता है आपका आपका फ्रेंड हो सकता है, आपका करीबी कोई हो सकता है, लेकिन कोई पर्सन है आपके लाइफ में गाइज जो आपके लिए सीरियस है एंड वो आपकी तरफ कदम बढ़ाना चाहता है, आना चाहता है, लेकिन जो आपकी एनर्जी है ना, ये कहीं ना कहीं इस पर्सन को रोक रहा है गाइज, ठीक है। बट ये पर्सन आपसे कम्युनिकेशन में है, आपसे बात कर रहा है, आपसे संवाद कर रहा है, ठीक है। हो सकता है कुछ व्यूअर्स के लिए कि आप लोग इसके साथ ट्रैवल भी करते हो, मुलाकात करते हो, डेट करते हो, ठीक है, या फिर आप कहीं मिलते हो इस पर्सन को, ओके। ज़रूरी नहीं गार्डन पर मिले, लेकिन यहाँ पर मुझे कुछ चीज़ें दिख रही है कि जहाँ पर आपका जो भी destined partner है ना, ये आपके आसपास है, पहली चीज़, ओके। आपका जो भी destined partner है ये काफ़ी वेल नोन पर्सन है, फेमस पर्सनालिटी मुझे दिख रही है। इसका कोई भी आ, कोई भी प्रोफेशन रहे, उस प्रोफेशन में ये बहुत ही नामी हस्ती है गाइस, नामी हस्ती है। यानी ऐसी हस्ती है कि इसके आसपास के लोग बहुत ज़्यादा है, ओके। सोशल सोशली इसको सब लोग जानते रहेंगे, पहचानते रहेंगे, इसके फ्रेंड सर्कल ज़्यादा रहेंगे। इस टाइप का आपका फ्यूचर स्पाउस है, ठीक है। काफ़ी वेल्दी पर्सन है ये, फिनेंशियली बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। Pile number two people, pile number one people, कुछ व्यूअर्स पाइल टू के है यहाँ पर। काफ़ी पैशनेट पर्सन है ये, ओके। एरीज, लियो, सेजिटेरियस इस पर्सन की राशि हो सकती है, taurus होगा, कैप्रिकॉर्न इस पर्सन की राशि हो सकती है, ठीक है। ये पर्सन कहीं ना कहीं गाइस आपको देख रहा है, जैसे कि मैंने कहा काफ़ी लॉयल पर्सन है ये, ओके। अगर आप कंफ्यूज्ड हो इस पर्सन के लिए, इस रिश्ते के लिए, लेकिन फिर भी ये पर्सन काफ़ी लॉयल है आपके लिए, ठीक है। ये आपके लिए वेट भी कर सकता है, इस टाइप का पर्सन है, ठीक है। यहाँ पर ना मुझे डिस्टेंस भी दिख रहा है, ठीक है। हो सकता है ये आपके सिटी लोकेशन से ना रहे, ले डिफरेंट सिटी डिफरेंट लोकेशन से रहे। ये सिंगल्स के लिए रीडिंग है गाइज, लेकिन आपके आसपास कोई पर्सन मौजूद है कि जो आपको देख रहा है, निहार रहा है एंड uh, कहीं ना कहीं ये पर्सन ना आपकी तरफ आने की सोच रहा है, एक रिश्ता लेकर आने की सोच रहा है, जल्द से जल्द आपकी तरफ शादी का प्रस्ताव लेकर आए सोच रहा है, लेकिन ना कहीं ना कहीं कुछ फिनेंशियल प्रॉब्लम्स मुझे यहाँ पर पाइल नंबर वन के पार्टनर के चलते दिख रहा है गाइस, ओके। कुछ व्यूअर्स के लिए हो सकता है कि थोड़े से फिनेंशियल प्रॉब्लम है या फिर ना मनी के चलते कुछ स्टेबिलिटी के चलते कुछ प्रॉब्लम है एंड दैट्स वाई ये पर्सन ना आने से आ, आने के लिए थोड़ा सा टाइम लेगा, लेकिन ये पर्सन आएगा ज़रूर, ठीक है, क्योंकि एट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी तो ट्रैवलिंग को बताता है, तो ये पर्सन आपकी तरफ रिश्ता लेकर आएगा, ट्रैवल करके आपकी तरफ आएगा, ठीक है। बट कहीं ना कहीं ना ये पर्सन आपके जान पहचान में से है, ये ज़्यादा दूर का नहीं है पर्सन गाइज, ठीक है। ये कुछ व्यूअर्स के लिए मैसेज है, या इसकी उम्र ज़्यादा हो सकती है या फिर आपकी उम्र ज़्यादा रहेगी, पाइल नंबर टू, ठीक है। कोई आप दोनों में से एक है जो आप दोनों उम्र में ज़्यादा हो, ठीक है। कोई एक पर्सन है दोनों में से जो उम्र में ज़्यादा है, ठीक है, ये एनर्जी है गाइज, राइट। तो अभी हम देखते हैं, देखिए इट्स मैजिशियन की एनर्जी है, किंग नाइट ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी, किंग नहीं नाइट ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है। वन मोर लेते हैं, व्हील ऑफ फॉर्चून है। अगेन पाइल नंबर वन, आपका जो destined partner है ना, वाकई में ही आपका डेस्टिन है, जो मैंने कहा, ठीक है। अगर रिश्ता नहीं आया है, नहीं आ रहा है, तो ये ऑन द वे है गाइस, ठीक है, ज़रूर आएगा, ये ज़रूर बढ़ेगा, क्योंकि ये पर्सन कहीं ना कहीं आपके लिए एक्शन लेने की सोच रहा है। ओके, नो डाउट थोड़े से फिनेंशियल कंसर्न्स रहेंगे इस पर्सन के लाइफ में, लेकिन फिर भी ये पर्सन आपके लिए एक्शन लेता हुआ मुझे दिख रहा है, क्योंकि यहाँ पे नाइट ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है। ये स्ट्रांगली आपकी तरफ बढ़ेगा। इसकी राशियाँ जेमिनी, libra, एक्वेरियस भी रहेगी, जेमिनाई रह सकती है। वैसे तो ऑल ज़ोडिएक साइंस है, क्योंकि यहाँ पे व्हील की एनर्जी है, ठीक है। ये वाकई में आपका destined partner है। तो भले ही अपने रिश्ते में, मैरिज में लॉसेस देखे हुए हैं, या फिर मल्टीपल रिलेशनशिप आपका टूटा हुआ रहेगा, आप कंप्लीटली सिंगल्स हो, तो ये पर्सन आपको मैनिफेस्ट कर रहा है, ये पर्सन भी आपको मांग मांग रहा है ईश्वर से, क्योंकि ये पर्सन आपके लिए डेस्टिन है। एंड ये डिवाइन टाइमिंग पर ही आएगा गाइस आपके लिए, ठीक है। अगर मैं सही मायने में बात करूं तो मुझे अक्टूबर अक्टूबर के बाद का समय दिख रहा है कि ये पर्सन आपकी तरफ आ जाएगा। ओके, जब भी आप ये रीडिंग देखो, अक्टूबर अक्टूबर के बाद का समय मुझे दिख रहा है कि मैरिज के चलते कहीं ना कहीं ये पर्सन एक्शन ज़रूर लेता हुआ मुझे दिख रहा है, क्योंकि यहाँ पर ना दो मेजर अरकाना निकले आपकी रीडिंग में गाइस, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये पर्सन आपके लिए एक्शन भी लेगा, साथ ही साथ ना अगर आप मैरिज के चलते काफ़ी धंस चुके हो, या फिर आपको समझ में नहीं आ रहा है कि यार मुझे क्या करना है, मुझे इस पर्सन की तरफ जाना है नहीं जाना, इस रिश्ते की तरफ जाना नहीं जाना है, तो डेफिनेटली आपको इसका रास्ता भी मिल जाएगा, वे आउट मिल जाएगा, जो आपको यूनिवर्स देंगे जब ये पर्सन एक्शन लेगा तब, ठीक है। ये शादी का प्रस्ताव भी मुझे आता हुआ दिख रहा है गाइस। ऐसा पर्सन अगर आपके लाइफ में कोई नहीं है तो डेफिनेटली ये शादी का प्रस्ताव अक्टूबर अक्टूबर के बाद आता हुआ मुझे दिख रहा है। ये सिंगल्स के लिए रीडिंग है गाइस, ठीक है, क्योंकि अभी कहीं ना कहीं हो सकता है कि आप अपने प्रोफेशन पे ध्यान दे रहे हो, अपने वर्क की तरफ ध्यान दे रहे हो, अपने आप को ना साबित करने के लिए ध्यान दे रहे हो, ठीक है, या फिर आप ना खुद में ही ढालने की कोशिश कर रहे हो, ठीक है। सो जो भी है कहीं ना कहीं ये जो पर्सन आपके जीवन में आएगा ना, तो ये आपकी कहीं ना कहीं किस्मत चमकने वाले इस पर्सन के आने के साथ, ठीक है। लेकिन आने की एनर्जी तो मुझे यहाँ पर दिख रही है अक्टूबर अक्टूबर के बाद, जो कि मैंने कहा, ठीक है गाइस। तो कहीं ना कहीं आपका जो पर्सन रहेगा काफ़ी स्टेबल है, एक मैग्नेटिक पावर उसमें रहेगी, खुद ये मैजिशियन रहेगा, एंड जैसे ही ये रिश्ता, ये पर्सन आपके जीवन में आएगा ना, आप खुद ब खुद इससे अट्रैक्ट भी हो जाओगे। Pile number two, pile number one people, ठीक है। आपको लगेगा कि यस मैं इसी पर्सन को मांग रही थी या मांग रहा था, ठीक है, तो कुछ फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स भी हम लोग देखेंगे, लेकिन यहाँ पर ये पर्सन काफ़ी इंटेलिजेंट है, काफ़ी क्लेवर है। ये आपके लिए डेस्टिन पर्सन ही है गाइस, जो भाग्य ने आपके लिए लिखा हुआ है ये यही पर्सन है। सो देर ही सही, ये पर्सन आपके जीवन में एक सीरियसनेस की तरह आएगा, ये रिश्ता आपके लिए सीरियसनेस के तौर पर आएगा, पाइल नंबर वन पीपल, ठीक है। तो किस वे से ये रिश्ता आ सकता है आपके लिए देखते हैं गाइस। लेकिन ये ऑलरेडी ऑन द वे है, जैसे कि मैंने कहा ये पर्सन आसपास है आपके, आप उनको जानते भी रहोगे, पाइल नंबर वन पीपल, ठीक है। ये ऊंचे पोजीशन पर है, इंजीनियर हो सकता है, पानी का बिजनेस हो सकता है, किंग फिशर में हो सकता है, ठीक है। साथ ही साथ कोई इलेक्ट्रॉनिक्स भी मुझे सुनाई दिया, इलेक्ट्रॉनिक्स हो सकता है, आ, बड़े पैमाने में कोई बिजनेस हो सकता है इनका, ठीक है। ट्रांसपोर्ट का बिजनेस हो सकता है, इस कदर कुछ बिजनेस हो सकता है। लेकिन ये ये पर्सन ना बहुत ही नेम फेम इस पर्सन का रहेगा, ठीक है। ट्रैवलिंग, ये यूट्यूबर भी हो सकता है, ट्रैवलर हो सकता है, ठीक है। काफ़ी पैशनेट, काफ़ी बोल्ड किस्म का पर्सन है ये। राइड राइड करना इसको बहुत ज़्यादा पसंद रहेगा, टू व्हीलर चलाना इसको पसंद रहेगा, ठीक है। लेकिन काफ़ी रिच टाइप का पर्सन है गाइस, ओके, रिच टाइप का पर्सन है। काफ़ी पुश्तैनी ज़मीन इसकी रहेगी, आ, इसको किताब पढ़ना पसंद रहेगा, बुक रीडिंग इसको पसंद रहेगा, ठीक है। लॉट ऑफ एडवेंचर करना इसको पसंद रहेगा ये पर्सन को, ठीक है, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, लेकिन इसको एडवेंचर, घूमना, ये चीज़ें पसंद रहेगा, ठीक है। अपने आप में ये मैग्नेटिक पर्सन है गाइस। एंड भले ही अभी आप शादी के लिए तैयार नहीं हो, जैसे कि मैंने कहा, ओके, लेकिन ये पर्सन जब आपकी तरफ रिश्ता लेकर आएगा या शादी का प्रस्ताव लेकर आएगा, आप खुद ब खुद इस पे इससे अट्रैक्ट हो जाओगे, ठीक है। इसके मैग्नेटिक ऑरा को देखकर आप खुद ब खुद इससे अट्रैक्ट हो जाओगे एंड शादी के लिए आप हाँ ही कर दोगे, पाइल नंबर वन पीपल, ठीक है। लेकिन ये तेजी से मुझे आपकी तरफ आता हुआ दिख रहा है, जो कि अक्टूबर अक्टूबर के बाद आएगा, मैंने जैसे कि कहा, ठीक है। एंड आपके सवालों के सारे सवालों के जवाब इस पर्सन से आपको मिल जाएंगे। तो किस वे से ये रिश्ता आ सकता है पाइल नंबर वन आपके लिए? ओके, नाइट ऑफ वॉन्स है यहाँ पर, नाइट ऑफ वॉन्स है, डेथ की एनर्जी है यहाँ पर, एंड यहाँ पर वन मोर लेते हैं, इट्स हाई प्रिस्टेस है। ओके, किस वे से आ सकता है? कहीं ना कहीं पाइल नंबर वन मुझे दिख रहा है कि ये जो रिश्ता रहेगा आपके सपनों के माध्यम से रिश्ता आ सकता है आपके लिए। ओके, सपनों के माध्यम से बता देती हूँ क्या होता है कि आपके आपके लाइफ में ना कुछ ऐसा, आपको कुछ ऐसे सपने पड़ेंगे पाइल नंबर वन कि आपको पता लगेगा लगेगा कि कोई पर्सन आपके सपने में आ रहा है एंड इसी के चलते ये पर्सन आपके जीवन में आ सकता है। तो क्लू आपको यूनिवर्स देंगे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर ना डेथ की एनर्जी भी है, हाई प्रिस्टेस की एनर्जी है। तो यहाँ पर कुछ कुछ रिश्ता या फिर कुछ सिचुएशंस आपके लाइफ में ऐसे होंगे ना, टूटेगा टूटेगा, उसके बाद ये पर्सन आपके जीवन में आएगा। पाइल नंबर वन पीपल, ठीक है। तो कोई रिश्ता टूट सकता है, कोई शादी आपकी टूटी हुई रहेगी, अभी की हालत है, तो इसी दौरान ये रिश्ता आपकी तरफ आएगा, क्योंकि डेथ के बाद बाद रीबर्थ सिचुएशन है, ठीक है। कुछ वर्ड्स के लिए हो सकता है कि ये रिश्ता आपके फ्रेंड सर्कल से आए, जैसे कि मैंने कहा आपको, ठीक है, फ्रेंड सर्कल से आ सकता है, आपके पैशन के चलते आ सकता है, आपके करियर में से आ सकता है, आपके गोल में से आ सकता है, ठीक है, जो आपका करियर गोल रहेगा वहां से आपके लिए रिश्ता आ सकता है। लेकिन ना स्पेसिफिकली पाइल नंबर वन मुझे ना यहाँ पर ऐसा दिख रहा है, ऐसा जान पड़ रहा है कि ये रिश्ता ना आपके आसपास है, लेकिन कहीं ना कहीं ना आप इसको ढूंढ नहीं पा रहे हो या फिर आप इसको समझ नहीं पा रहे हो गाइस, ठीक है। यहाँ पर कोई और नहीं है ये रिश्ता लाने के लिए, यहाँ पर आपकी इंट्यूशन ही गाइड करेगी इस पर्सन को आपकी तरफ लाने के लिए, या फिर आपकी इंट्यूशन गाइड करेगी कि हाँ यही पर्सन है, ठीक है। इस कदर कुछ यहाँ पर मुझे पाइल नंबर वन की दिख रही है सिचुएशन की कोई इंटरफेरेंस नहीं रहेगा, हालांकि आपकी अंदर की आवाज़ गवाही देगी कि हाँ यही पर्सन है, ठीक है। लेकिन रिश्ते आपकी तरफ आएंगे एंड डेफिनेटली आपका destined partner ही है गाइस, क्योंकि जहाँ पर इंट्यूशन गवाही देती है, जहाँ पर हमारा माइंड टू माइंड गवाही देता है, तो जाहिर है कि वो आपका destined partner ही रहेगा, पाइल नंबर वन पीपल, ठीक है। तो क्लियर है, यहाँ पर मुझे लोग नहीं दिख रहे हैं, हालांकि मुझे यहाँ पर आपकी इंट्यूशन ही गवाही देते हुए दिख रही है, साथ ही साथ ना ऑनलाइन भी मुझे दिख रहा है गाइस, शादी डॉट कॉम हो गया, जीवन साथी हो गया, जो भी सोशल साइट्स रहते हैं तो वहां से भी रिश्ता आता मुझे दिख रहा है, जो कि ना ये पर्सन आपकी तरफ अट्रैक्ट हो जाएगा, आपकी खूबसूरती को देखकर, आपके लुक्स को देखकर, आपके स्माइल को देखकर, आपके ना एक पॉजिटिव ऑरा को देखकर ये पर्सन अट्रैक्ट हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर एज डिफरेंस है, ठीक है, एज डिफरेंस है, आपकी उम्र ज़्यादा हो सकती है या फिर इस पर्सन की उम्र कम हो सकती है, या फिर ये पर्सन ज़्यादा हो सकता है, आप कम हो सकते हैं, तो एज डिफरेंस यहाँ पर मुझे दिख रहा है, ठीक है। साथ ही साथ आपकी जो अंतरात्मा कहेगी वही आपका destined partner है, pile number one people. Everything depends on your अंतरात्मा, पाइल नंबर वन, ठीक है। क्योंकि आप लोग ऐसे हो ना कि आ, हो सकता है कई बार आप अपने इंट्यूशन की नहीं सुनते हो, पाइल नंबर वन, एंड हो सकता है कि इस पर्सन को आप लोग डिले करवा रहे हो, कट कर रहे हो, इस रिश्ते को नज़रअंदाज कर रहे हो। ये कुछ वर्ड्स के लिए मैसेज है गाइस, ओके। तो आपको अपनी अंतरात्मा की सुननी है, अपनी इनर वॉइस की सुननी है, तभी जाके इस पर्सन के साथ आपकी शादी होगी। लेकिन ये पर्सन आपकी तरफ मुझे बढ़ता हुआ दिख रहा है, ऑलरेडी ऑन द वे है, ये रिश्ता ऑलरेडी ऑन द वे है, ओके। ये कहीं ना कहीं आपकी अरेंज मैरिज ही होगी गाइस, ओके, अरेंज मैरिज ही रहेगी प्रॉपर। यहाँ पर फैमिली टू फैमिली ये बात करेगा, ठीक है, आपकी फैमिली के साथ बात करेगा, फैमिली इंटरवेंशन रहेगा यहाँ पर, एंड तभी जाके आपकी शादी इस पर्सन से होगी।
लेकिन यहाँ पर आपकी चॉइस मैटर है, आपको अपने हार्ट चक्रा पर काम करना है, आपका जो हार्ट चक्रा है इसको ओपन करना है, क्योंकि आप लोग टूट चुके हो यहाँ पर, ठीक है। तो आपको अपना हार्ट चक्रा ओपन करना है, तभी जाके आप ये डिसाइड करोगे इस रिश्ते के लिए, इस प्रपोजल के लिए, पाइल नंबर वन, ठीक है। आपसे जैसे रेजोनेट होता है गाइज वही लेना है, क्योंकि general reading है, ठीक है। तो यहाँ से कुछ इनिशियल्स लेते हैं आपके लिए, pile number one, let's see guys, कुछ इनिशियल्स रहेंगे, कुछ चीट्स भी हैं यहाँ पर, ठीक है, कुछ मैसेजेस रहेंगे, वो भी हम चेकआउट करते हैं। उसके बाद हम कुछ फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स देखेंगे। तो एम रहेगा उनका इनिशियल, यू है यहाँ पर, एच है, जेड है, एक्स रहेगा, कुछ व्यूअर्स के लिए एक्स भी आ सकता है, ठीक है। तीन नंबर रह सकता है उनका बर्थ डेट। उसके बाद ये चीट हम बाद में देखते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जेड है, Z, then you have W, sorry W है यहाँ पर, तीन मैंने कहा है ऑलरेडी, टी है यहाँ पर गाइस, ओके, एंड यहाँ पर है A, then you have S, तो काफ़ी इनिशियल्स निकले हैं आपके लिए। देन जी है यहाँ पर, एक्स अगेन है, ओके, तो एक्स हो सकता है मोस्ट प्रोबेबली। यहाँ पर या रेक्टेंगल है, तो कहीं ना कहीं चारों दिशा से ये पर्सन आपकी तरफ ना कदम रख सकता है, मतलब ना चारों दिशा पार करके ये रिश्ता आपकी तरफ आएगा, ये पर्सन आपकी तरफ आएगा, पाइल नंबर वन, ठीक है। दो तारीख रह सकता है, तो तेईस हो सकता है, two plus two plus three five भी रह सकता है कुछ वर्ष के लिए। देखिए फाइव निकला है वन मोर, तो फाइव फाइव टेन भी हो सकता है बर्थ डेट, ठीक है। उसके बाद बी है इनिशियल, ओके, तो ये ट्रायंगल है, तो यहाँ पर ये ट्रायंगल भी बता रहा है कि अगर थर्ड पार्टी सिचुएशन है, थर्ड पार्टी यहाँ पर ना कुछ फादर इशू या फिनांसेस, मैंने जैसे कि कहा जॉब, ओके, फैमिली इशू भी मुझे यहाँ पर दिख रहा है, तो कुछ रहेगा, फिर भी ये सारी चीज़ें पार करके आपकी तरफ आएगा गाइस, ठीक है। ये रिश्ता आएगा, ये पर्सन आपकी तरफ आएगा, रिश्ता सिंगल्स के लिए है तो जाहिर सी बात ये रिश्ता ही आएगा, लेकिन ये अरेंज मैरिज है पाइल नंबर वन पीपल आपके लिए, ठीक है। तो कोई पर्सन अगर आपको पसंद भी करता है तो ये अरेंज मैरिज के तौर पर आपकी तरफ आएगा, ठीक है। तो यहाँ से चीट से देखते हैं हम आपके लिए क्या रहेगा। तो उम्र जीरो टू वन ईयर्स रहेगा, ठीक है, तो सेम एज के रहेंगे, कुछ व्यूअर्स के लिए मैसेज है। उसके बाद है यहाँ पर उनकी एज यहाँ पर ये रह सकती है thirty one, thirty two, thirty three, thirty four and thirty five, ठीक है, इस उम्र के रहेंगे। और वन मोर लेते हैं nine to twelve years, ठीक है, सो नौ से बारह साल का डिफरेंस आप में रह सकता है। मैंने कहा था एज डिफरेंस है पाइल नंबर वन आपके रीडिंग में, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स देखते हैं आपके पर्सन के, ठीक है। काफ़ी इंटेलिजेंट पर्सन है गाइज, ओके, जहाँ पर किंग ऑफ पेंटाकल्स है दैट मीन्स काफ़ी इंटेलिजेंट है, काफ़ी मच्योर्ड पर्सन है, रिश्तों को समझने वाला है, आपको समझने वाला है, ठीक है। फिर भी हम यहाँ पर देखते हैं आपके लिए पाइल नंबर वन के लिए, लेट्स सी।
सो पाइल नंबर वन आपके लिए निकलता है, मैं साइड में रख देती हूँ थोड़ा सा। ओके सो आपके लिए फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स क्या निकलते हैं, या यहाँ पर नंबर निकला है तो ये थ्री सेवन ट्वेल्व सोलह अठारह चौबीस ये उनका बर्थ डेट रहेगा। इमोशनल रहेंगे काफ़ी आपके लिए, यंगर रहेंगे, मैंने कहा था यंग यंगर एक तो आप रहेंगे या फिर वो रहेंगे, ठीक है। उसके बाद है यहाँ पर ब्लैक आईज रहेंगे उनकी, A E I N Q T, तो ये एक्स्ट्रा इनिशियल्स रहेंगे आपके फ्यूचर स्पाउस के। टॉल रहेंगे काफ़ी, दो छः तेरह सत्रह तेईस और छब्बीस ये और नंबर्स रहेंगे बर्थ डेट्स आपके फ्यूचर स्पाउस के। destined partner के बिजनेसमैन रहेंगे, मैंने ऑलरेडी बताया था बिजनेसमैन है ये। एक्सपीरियंस्ड रहेंगे काफ़ी, एक्सपीरियंस एंड मच्योर्ड रहेंगे, ठीक है, मच्योर्ड रहेंगे, काफ़ी तजुर्बा रहेगा, चार्मिंग रहेंगे काफ़ी, हीलर हो सकते हैं, कुछ व्यूअर्स के लिए मैसेज है। आर्किटेक्ट रहेंगे, इनका बिजनेस इनका प्रोफेशन रहेगा। स्पेक्टिकल्स आई ग्लासेस पहनते रहेंगे आपके फ्यूचर स्पाउस। ग्रे आईज हो सकते हैं तो black eyes and grey eyes रहेंगे फ्यूचर स्पाउस के। D L S V X Z, तो ये इनिशियल्स उनके रहेंगे। Pile number two, pile number one, कुछ वर्ड्स है पाइल टू के guys. Okay, widow's peak hair line V shaped, तो ये जो कहीं ना कहीं ना विडोज पीक हेयर लाइन रहते हैं वो मांग जो भरते हैं ना लड़कियां, तो वो उस उसे कहा जाता है, ठीक है, विडोज पीक हेयर लाइन, तो वो रहेगा वी शेप का रहता है, तो ये मर्दों के भी रहता है फीमेल्स के लिए भी रहता है, तो ये आपके लिए साइन रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर वन मोर लेते हैं, एन आर आई रह सकते हैं कुछ ओवर्स के लिए, ठीक है, तो डिफरेंट कंट्री से ये रहेंगे, ठीक है, इंडियन नहीं रह सकते या फिर इंडिया के ही रहेंगे लेकिन डिफरेंट कंट्री में जाके बसे हुए रहेंगे, ठीक है। डिवोर्सी रहेंगे, डिवोर्सी है यहाँ पर पाइल नंबर वन में, डिवोर्सी हो सकते हैं आप लोग, विडो हो सकते हो, तो आपके लिए डिवोर्सी रहेंगे ये। उसके बाद निकलता है फोटोग्राफी, तो यस इनको फोटो खींचना बहुत पसंद रहेगा, ठीक है, या सॉफ्ट स्किन रहेंगे उनकी, ओके, एंड ईस्ट डायरेक्शन से रहेंगे, आपके लिए डायरेक्शन निकला है ईस्ट निकला है, and abroad, see N R I and abroad, तो आपके लिए ये साइन रहेगा, ठीक है। सो अब्रॉड में इनका बिजनेस हो सकता है या फिर जॉब रह सकता है, प्रोफेशन रह सकता है। ओके, पाइल नंबर वन, तो ये थी आपके लिए फ्यूचर स्पाउस रिलेटेड रीडिंग, आपकी destined partner के रिलेटेड रीडिंग। तो ये destined partner कहीं ना कहीं आपके भाग्य में है, तो इसी के चलते मैं रीडिंग एंड करती हूँ एंड एंड आई होप ये आपसे रेजोनेट जरूर करा जरूर करा होगा। एंड यस, मुझे कमेंट्स में बताना ना भूले, साथ ही साथ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूले। So thank you for listening, bye bye, take care, God bless you and love you all.
Hello my pile two people. So अगर आपने ये वाले डेट ऑफ बर्थ को चूज़ करा है गाइस, ओके, और अगर आपने ये वाला ब्यूटीफुल ब्रेसलेट को चूज़ किया है जो कि है lava plus seven, seven chakra crystals and evil eye, ठीक है, इस ब्रेसलेट को चूज़ किया है। सो ये पाइल नंबर टू है and welcome on your reading. तो आज हम सिंगल्स के लिए रीडिंग करने वाले हैं कि आपका destined partner कौन रहेगा एंड कौन है जो आपके भाग्य में लिखा गया है। ओके, यूनिवर्स ने आपके लिए लिखा हुआ है गाइस। ओके, तो कहीं ना कहीं पाइल नंबर टू पीपल मुझे आपके लिए ऐसी एनर्जी फील हो रही है गाइस कि ना सी आप लोग कोई सच्चा पर्सन तो चाह रहे हो, ऐसा नहीं कह रहे हो कि नहीं चाह रहे हो, ठीक है, भले ही आप उम्र से ज़्यादा रहे, भले आपके रिलेशनशिप टूटे रहे, लॉस आपने देखा हुआ है, डिवोर्स आपका हुआ रहेगा, आप लोग विडो हो सकते हो, रिलेशनशिप बार बार आपका टूटा रहेगा। ओके, एक तरीके से ना आपके लाइफ में ना रोलर कोस्टर हुआ है गाइस। ओके, मतलब ना कई बार रिपीट हुए हैं चीज़ें, लेकिन ना आप फिर भी उम्मीद कर रहे हो कि आपके लाइफ में ना कोई पॉजिटिव पर्सन आए, कोई पॉजिटिव रिश्ता आए कि जहाँ पर ना आपकी लाइफ जो है ये पूरी हो जाए। आपका एक ना, अ, पार्टनर का एक सपना है, फ्यूचर स्पाउस का एक सपना है ना, वो कहीं ना कहीं पूरा हो, इस तरीके से आप लोग उम्मीद कर रहे हो गाइस। आप वाकई में एक सच्चे हमसफर, सच्चा पार्टनर, सच्चा सच्चा जीवन साथी का आप लोग वेट कर रहे हो पाइल नंबर टू पीपल। ये एनर्जी मुझे यहाँ पर दिख रही है गाइस। ओके, लेकिन यहाँ पर ना हो सकता है पाइल नंबर टू कि आपका ना लॉस हुआ है। ओके, लॉस हुआ है, पता नहीं क्यों, लेकिन एनर्जी मुझे मिल रही है गाइस कि, अ, किसी पर भी आप लोग जो भरोसा करते हो ना, जो आप चीज़ें देते हो किसी और को, तो कहीं ना कहीं ना लोग आपका फ़ायदा उठाते हैं। Pile number two, okay, no doubt है सिंगल्स के लिए रीडिंग है गाइस, लेकिन ना यहाँ पर मुझे आप लोग डिवोर्स भी दिख रहे हो, विडो भी दिख रहे हो, आपकी उम्र यहाँ पर ज़्यादा हो सकती है, रिश्ता आपका टूटा हुआ है, रिलेशनशिप सबका टूटा हुआ है, ठीक है, फिर भी आप ना आपके दिल में एक आस है या फिर आप चाह रहे हो कि कोई सच्चा पार्टनर या सच्चा हमसफर आपको मिले, पाइल नंबर टू, ठीक है। लेट्स सी गाइस आपके लिए एनर्जी क्या निकलती है, जो अभी मैंने बताया साइकिक लेवल पर बताया, लेकिन यहाँ पर कार्ड्स आपको क्या कहते हैं, let's see guys pile number two के लिए। Okay, it's two of air है, इनडिसीजन, अवॉइडनेस एंड कंफ्यूजन। मैंने कहा था गाइस, ओके, यहाँ पर ना पाइल नंबर टू <clears throat> आप लोग अभी उस सिचुएशन पर हो कि आप लोग ना, अ, डिसाइड नहीं कर पा रहे हो कि मुझे क्या करना है क्या नहीं करना है। हो सकता है पाइल नंबर टू आपके लाइफ में ना कुछ अभी अभी हाल फिलहाल में कुछ टूटा हुआ है। ओके, कोई पर्सन छूटा है, कोई रिश्ता टूटा हुआ है एंड, uh, कोई दूसरा पर्सन या दूसरा रिश्ता भी आपकी तरफ आया रहेगा, तो आप यहाँ पर कंफ्यूज्ड हो। ये दो रिश्ते हो सकते हैं, दो पर्सन हो सकते हैं, दो पाथ हो सकते हैं, या फिर एक पर्सन हो सकता है, आपका प्रोफेशन हो सकता है, शादी हो सकता है, आपका करियर हो सकता है। तो दो मैटर्स में आप लोग फंसे हो पाइल नंबर टू पीपल, कि जहाँ पर आपको समझ में नहीं आ रहा है कि मुझे कौन सा रास्ता चूज करना है, मुझे किस रास्ते पर जाना, जाना है, पाइल नंबर टू, ठीक है। आप लोग यहाँ पर ना मेंटली डिस्टर्ब भी हो पाइल नंबर टू, पता नहीं क्यों, बट अंदर से आप लोग डिस्टर्ब हो, आपका माइंड यहाँ पर शांत नहीं है।
कि क्या करे क्या ना करे, शादी का रिश्ता आएगा या नहीं आएगा, मुझे मुझे जो चाहिए वो पर्सन मिलेगा या नहीं मिलेगा, मैं जो उम्मीद कर रही हूँ वो पर्सन मुझे मिलेगा या नहीं मिलेगा, मुझे मेरे पास पास्ट आएगा या न्यू आएगा। तो इस तरीके से भी आपकी कंफ्यूजन हो सकती है पाइल नंबर टू, ठीक है। तो आपकी करंट एनर्जी रहेगी गाइस कि आप लोगों का माइंडसेट यहाँ पर स्टेबल नहीं है, आप लोग खुद यहाँ पर स्टेबल नहीं है, आप डिसीजन लेने के डिसीजन लेने के माइंडसेट में नहीं हो, आप कंप्लीटली कंफ्यूज हो, विचलित हो, ऐसा मैं कह सकती हूँ, ठीक है। अंदर से दिमागी दिमागी तौर पर आप लोग विचलित हो पाइल नंबर टू, ठीक है। सो लेट्स सी गाइस, आपके लिए देखते हैं कि कौन है आपके destiny में। Who is destined for you pile number two people, आपके भाग्य में कौन है pile number two. Let's see guys, and ये सिंगल्स के लिए रीडिंग है, जैसे कि मैंने कहा कि कौन है आपके भाग्य में pile number two for singles only. Let's see, ace of pentacles, उसके बाद है यहाँ पर सिक्स ऑफ कप्स है एंड नाइन ऑफ कप्स है। Beautiful. Okay, pile number two, यहाँ पर आपके फ्यूचर स्पाउस की अगर मैं ज़ोडिएक साइंस की बात करूँ तो यहाँ पर मुझे ये कैंसर पाइसेस स्कॉर्पियो प्रोमिनेंट दिख रहा है, ठीक है। आप लोग यहाँ पर लिटरली विचलित हो कि आ, किस पर्सन से शादी होगी, कौन है मेरा destined partner, ठीक है। कहीं ना कहीं आपका जो destined partner रहेगा ना पाइल नंबर टू, इसे आप भली भांति जानते हो, ठीक है। ये पर्सन कहीं ना कहीं आपको अपने प्रोफेशन के जरिए मिला था, वर्क के जरिए मिला था, ये आपका बचपन का मित्र हो सकता है, करीबी हो सकता है कि जिसको आप ना काफ़ी अरसे से जानते हैं गाइस, काफ़ी अरसे से। कुछ व्यूअर्स के लिए हो सकता है कि आप बचपन से आप लोग इस पर्सन को जानते हो, ओके। या फिर ना आपके आपके इनके साथ ना कुछ गोल्डन मोमेंट्स थे pile number two, golden moments, relationship नहीं कह सकती हूँ, ये फ्रेंड भी हो सकता है आपका कि जो जो आपका destined partner रहेगा पाइल नंबर टू, ठीक है। इस पर्सन के साथ कहीं ना कहीं आपने सपने भी संजोए थे, या फिर ना एक तरफा प्यार भी मैं कह सकती हूँ, कुछ व्यूअर्स के लिए हो सकता है, एक तरफा आपका हो सकता है, इस पर्सन का हो सकता है, लेकिन आपका जो भी destined partner है इससे आप लोग अनजान नहीं हो गाइस, ठीक है। नो डाउट सिंगल्स के लिए रीडिंग है, लेकिन ये पर्सन कहीं ना कहीं आपका कहूँ ना तो करीबी है, करीबी पर्सन है, यानी काफ़ी लॉयल पर्सन है। आप आपके लिए काफ़ी इमोशंस है इस पर्सन के लिए, आपके आसपास ही ये पर्सन है, इर्द गिर्द है गाइस, इर्द गिर्द है। हो सकता है इमोशंस आपको नहीं दिखाता है, लेकिन इस पर्सन के माइंड में आपके लिए थॉट्स है, आपके लिए इमोशंस है, प्यार है, अपनापन है, आपको खुशी देना चाहता है, खुशी बांटना चाहता है, आपसे काफ़ी सारी चीज़ें शेयर करना चाहता है, आपके लिए कदम बढ़ाना चाहता है, आपके लिए रिश्ता लेकर आना चाहता है, लेकिन आप लोग यहाँ पे कंफ्यूज हो पाइल नंबर टू। कुछ वर्ष के लिए हो सकता है कि इसने आपको कहा हुआ है, इतना टाइम उसने दिया हुआ है, या फिर इस रिश्ते ने आपको दिया हुआ है, या कोई पर्सन भी हो सकता है, रिश्ता भी हो सकता है, आपके हिसाब से आपको लेना है गाइस, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर ना किसी पर्सन की मौजूदगी मुझे दिख रही है जो आप इनको जानते हो काफ़ी अरसे से, पाइल नंबर टू, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर ना आप लोग किसी दो सिचुएशन में फंसे हो, जैसे कि मैंने कहा था गाइज। ओके, तो डेफिनेटली यहाँ पर ये पर्सन जो है आपकी तरफ खुशियों का हाथ लेकर एक ना मैरिज प्रपोजल लेकर आएगा गाइस, पाइल नंबर टू आपके लिए, ठीक है। एंड ये ना कहीं ना कहीं न्यूली शुरुआत भी मुझे दिख रहा है, एक न्यू प्रपोजल। एंड ना इस पर्सन के साथ कहीं ना कहीं ना एक चांस मुझे दिख रहा है आपके लिए, एक ना डोर आपके दरवाजे पे दस्तक रहेगा इस रिश्ते का या फिर इस पर्सन का आपके लाइफ में, ठीक है। ये पर्सन कोई नहीं है तो डेफिनेटली आपके लिए कोई रिश्ता आ जाएगा जो आपके करीबी से रहेगा, जो आपके फैमिली मेंबर से रहेगा, पाइल नंबर टू। ये बात आपको जाननी गाइस, ठीक है। लेकिन यहाँ पर कोई पर्सन की मौजूदगी है आपके लाइफ में कि जो आपको प्यार का प्यार जाहिर करना चाहता है, इमोशंस जाहिर करना चाहता है, जाहिर सी बात है ये आपको खुशी लौटाना चाहता है, खुशी देना चाहता है, लेकिन आप लोग डिसाइड नहीं कर पा रहे हो या फिर उस मनस्थिति में आप लोग नहीं हो गाइस, ठीक है। ये पर्सन कहीं ना कहीं आपसे उम्र में कम हो सकते हैं या फिर ना बराबर रह सकते हैं, सेम एज या फिर थोड़े से कम ज़्यादा रहेंगे, लेकिन ये पर्सन काफ़ी मच्योर्ड है। आ, इसमें ना प्यार बहुत ज़्यादा है गाइस, प्यार आपको लेकर बहुत प्यार रहेगा आपके destined partner का, इमोशंस तो हद से ज़्यादा रहेगा। ये पर्सन कहीं ना कहीं ना मुझे दिख रहा है गाइस कि ये ऐसा पर्सन है ना गाइस कि इसको ना फ्रीडम पसंद रहेगा, फ्रीडम मतलब फ्री रहना पसंद रहेगा, आ, अलग रहना पसंद रहेगा, हाँ फैमिली से जुड़ाव रहेगा, लेकिन ये पर्सन ना खुद की जो लाइफ रहेगी ये फ्रीली पसंद करेगा, मतलब ना अलग रहना, खुद को स्पेस देना, इस तरह से एनर्जी मुझे यहाँ पर दिख रही है पाइल नंबर टू, ठीक है। और देखते हैं गाइस, ओके, आपके फ्यूचर स्पाउस में और क्या रहेगा, क्या क्वालिटीज रहेंगी जो कि आप जान पाओ। Pile number two, queen of wands है, एट ऑफ कप्स है, वन मोर लेते हैं, यू हैव हियर, यहाँ देखिए दो निकले हैं, थ्री ऑफ पेंटिकल्स है एंड यहाँ पर फोर ऑफ सोर्ड्स है। ओके, सी आपका फ्यूचर स्पाउस ना गाइस कहीं ना कहीं आ, मुझे दिख रहा है आपका जो destined partner है, फ्यूचर स्पाउस ना आपका जो destined partner है गाइस, कहीं ना कहीं ये पर्सन ना काफ़ी पैशनेट रहेगा अपने हम सफ़र के लिए, अपने जीवन साथी के लिए, ठीक है। इसने अपने लाइफ में रिलेशनशिप वाइज धोखे खाए हैं पाइल टू, फॉर श्योर है गाइस, क्योंकि यहाँ पे एट ऑफ कप्स की एनर्जी निकली है, ठीक है। ये पर्सन काफ़ी नॉलेजेबल पर्सन है, दूसरों को नॉलेज देने वाला पर्सन है, काफ़ी इंटेलेक्चुअल पर्सन है, राइट। और साथ ही साथ ना ये पर्सन कहीं ना कहीं ना आपसे ज़्यादा बात नहीं करेगा गाइस, ठीक है। मतलब ना ये बहुत ही शांत किस्म का पर्सन है, प्यार रहेगा लेकिन जहाँ पर बात करना ना वही बात करेगा, ओके, फिजूल की बातें नहीं करने वाला शांत किस्म का पर्सन है, शांत किस्म का आपका फ्यूचर स्पाउस है, ठीक है। जहाँ पर बोलना है वहाँ पर ही बोलेंगे, बेकार में ही झगड़ा नहीं करेंगे, ठीक है। आपको समझेंगे, आपको जानेंगे, एंड आपको ना कदर भी देंगे, रिस्पेक्ट भी देंगे, क्योंकि यहाँ पे क्वीन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। दैट मीन्स जब आप इनके लाइफ में आओगे, जब ये रिश्ता आपकी तरफ आएगा, ये पर्सन आपकी तरफ आएगा, कहीं ना कहीं ना आपके ऑरा को देखकर, आपके पॉजिटिविटी को देखकर ये अट्रैक्ट हो जाएगा एंड कहीं ना कहीं ना ये आपको अपनी, अपने लाइफ की क्वीन समझेगा, किंग समझेगा। आपके हिसाब से आपको लेना है गाइस, ठीक है। तो आपके, आप इनके दिल के क्वीन होंगे या राजा होंगे, ठीक है। तो इस कदर वो आपको रिस्पेक्ट भी देंगे, साथ ही साथ प्यार भी करेंगे एंड जो इनके लाइफ में हुआ था वो कहीं ना कहीं वापस उस तरफ नहीं जाएंगे या फिर उस पास की तरफ वो नहीं जाएंगे। पाइल नंबर टू, ठीक है। अगर ये पर्सन के साथ आपका कोई रिश्ता था पास्ट में या फिर एक तरफा प्यार भी था, कुछ व्यूअर्स के लिए हो सकता है गाइस, पता नहीं, बट ये मैसेज मुझे मिला, नो डाउट सिंगल्स के लिए रीडिंग है, लेकिन कोई रिश्ता आया रहेगा कि ना जहाँ पर आपको ये रिश्ता बहुत पसंद था, तो ये रिश्ता मुझे आता हुआ दिख रहा है वापस, वापस नए नए तौर से आता हुआ मुझे दिख रहा है कि जहाँ पर इस पर्सन के इमोशंस आपके लिए रहेंगे एंड वापस से आपकी तरफ बढ़ेंगे, शादी का प्रस्ताव लेकर, शादी का प्रपोजल लेकर, क्योंकि आपके ऑरा को देखकर ये पर्सन अट्रैक्ट हो जाएगा। पाइल नंबर टू, ठीक है। ये कुछ वर्ड्स के लिए मैसेज है। यहाँ पर ना पाइल नंबर टू आपकी यहाँ पर मुझे लव मैरिज होते हुए दिख रही है, पता नहीं क्यों, बट ये स्ट्रॉन्ग मैसेज मुझे मिल रहा है, लव मैरिज है आपकी, क्योंकि ये पर्सन ना आ, मैंने जैसे कि कहा कि नो डाउट ये शादी के तौर पर आएगा या फिर शादी का प्रपोजल भी लेकर आए, लेकिन फिर भी आपका ना इस पर्सन के साथ लव मैरिज होने के हाई चांसेस मुझे यहाँ पर दिख रहे हैं। ये पर्सन आपसे बात करेगा, जानेगा आपको, आपको समझने की कोशिश करेगा एंड आपसे कम्युनिकेट करेगा, फिर जाके आप दोनों शादी कर लोगे। इस तरीके से एनर्जी पाइल टू के व्यूवर्स के लिए है गाइस, ठीक है। तो यस, अगर ये पर्सन कोई नहीं है आपके जीवन में तो आ जाएगा गाइस, पेशेंस रखिए थोड़ा सा, ठीक है, क्योंकि ये रिश्ता आने के चांसेस मुझे दिख रहे हैं। अगर मैं बात करूँ कि कब तक ये रिश्ता आएगा तो मुझे दिसंबर तक का टाइमिंग दिख रहा है, ठीक है, छः महीने का टाइमिंग है जब भी आप ये रीडिंग देखो तो दिसंबर तक का मुझे टाइमिंग दिख रहा है यहाँ पर, ठीक है, कि रिश्ता आपकी तरफ आ जाएगा। लेकिन मैक्स प्रॉबेबली यहाँ पर छः महीने का टाइम है जब भी आप ये रीडिंग देखो, ठीक है, दिसंबर। तो ये अगले साल आप देख रहे हो तो दिसंबर तक का टाइमिंग मुझे यहाँ पर दिख रहा है गाइस, ठीक है। कुछ वर्ष के लिए हो सकता है गाइस कि ये पर्सन ऑलरेडी मैरिड है, शादीशुदा है, पता नहीं क्यों, लेकिन ये कुछ वर्ष के लिए मैसेज है गाइस कि अगर आप डिवोर्स्ड हो, विडो हो, तो ये रिश्ता ऐसा है कि ऑलरेडी पर्सन शादीशुदा है एंड इसका जो एक पहले का जो रिलेशनशिप है ना, ये पहला क्लियर करेगा एंड तभी जाके रिश्ता आपकी तरफ लेकर आएगा, ठीक है। ये एनर्जी भी मुझे कुछ वर्ड्स के लिए मिल रही है। नो डाउट सिंगल्स के लिए रीडिंग है, लेकिन यहाँ पर सिंगल्स अब डिवोर्स्ड हो सकते हैं, विडो हो सकते हो। ये कुछ वर्ड्स के लिए मैसेज है कि ऑलरेडी शादीशुदा है, बच्चा भी हो सकता है इसका, ठीक है, कि पास्ट का रिलेशनशिप ये खत्म करेगा एंड फिर ये जाके आपकी तरफ आएगा। एंड that's why यहाँ पर मुझे दिसंबर का मंथ यहाँ पर दिख रहा है, छह महीने यहाँ पर मुझे दिख रहे हैं पाइल नंबर टू आपके लिए, ठीक है। यस, बाकी औरों के लिए मैंने बताया कि रिश्ता आपकी तरफ आ जाएगा, एंड uh, आपकी तरफ ये नो डाउट ये अरेंज मैरिज के तौर पे आए, लेकिन ये लव मैरिज ही होते मुझे दिख रही है गाइस, ठीक है। तो ऐसा नहीं कहना कि यार हमारे घर में तो लव मैरिज अलाउड नहीं है, लेकिन ये पर्सन आपको जानेगा, पहचानेगा, फिर जाके आपसे शादी करेगा। दैट मीन्स आपकी लव मैरिज ही होती है गाइस, ठीक है। मतलब आप लोग डेट करोगे, बात करोगे, कम्युनिकेट करोगे, समझोगे, तो इसे लव मैरिज ही कहते हैं, ठीक है। इस कदर पाइल नंबर टू की लाइफ में कुछ होता मुझे दिख रहा है गाइस। तो लेट्स सी ये पर्सन का रिश्ता कैसे आएगा आपके लिए। Pile number two, five of pentacles है यहाँ पर, नाइट ऑफ वॉन्ड्स है यहाँ पर। Knight of wands pile one के लिए भी था, तो पाइल वन के कुछ वर्स हैं यहाँ पर, लवर्स है। देखिए मैंने कहा था ना लव मैरिज है गाइस, मैं ऐसे ही कुछ बातें नहीं करती हूँ, हवा में बातें नहीं करती हूँ गाइस। जो मुझे इंट्यूशंस मिलते हैं मैं वही आपको बताती हूँ। कार्ड्स ने भी कंफर्मेशन दे दिया है कि आपकी लव मैरिज है यहाँ पर, हंड्रेड परसेंट आपकी लव मैरिज है गाइस, ठीक है। तो ये भले ही अरेंज मैरिज के तौर पर रिश्ता आए, फिर भी आपकी यहाँ पर शादी लव मैरिज ही होते हुए मुझे दिख रही है। अगर आप किसी को पसंद करते हो, कोई आपको पसंद करता है, फिर आपकी जो शादी ना लव मैरिज में ही कन्वर्ट हो जाएगी, पाइल नंबर टू, ठीक है। तो किस वे से ये रिश्ता आएगा, क्लियर क्लियर मैसेज है कि लव मैरिज है, ये आपको प्रपोज कर देगा, आप आपके लिए शादी का प्रस्ताव लेकर आएगा। ये ऑनलाइन ऑनलाइन के थ्रू आ सकता है आपके लिए रिश्ता, ठीक है। मैट्रिमोनियल साइट के थ्रू से आ सकता है, इंस्टाग्राम, फेसबुक, सोशल साइट्स, क्योंकि मैंने कहा ये आपका फ्रेंड हो सकता है गाइस, ये आपके आसपास ही है, आपके इर्द गिर्द है, लेकिन मैंने जैसे कि कहा आपकी एनर्जी ऐसी है कि आप देख नहीं पा रहे हो गाइस, ठीक है। इस रिश्ते को, इस पर्सन को आप लोग देख नहीं पा रहे हो, राइट। एंड ना कहीं ना कहीं मैंने जैसे कि कहा कि कुछ ये चीज़ें सेटल करेगा एंड तभी जाके ये पर्सन आपकी तरफ आएगा। तो कुछ फिनेंशियल कंस्ट्रेंट्स मुझे यहाँ पर दिख रहे हैं, अभी फिलहाल हो सकते हैं इस पर्सन के फिनेंशियल कंस्ट्रेंट्स हैं, एंड तभी जाके दिसंबर तक का मैंने टाइमिंग आपको दिया है कि दिसंबर तक ये पर्सन आपकी तरफ शादी का प्रस्ताव लेकर आएगा। मीनवाइल ये आपको प्रपोज भी कर देगा। पाइल नंबर टू, ये ऑनलाइन सबसे जुड़ेगा, ऑनलाइन से कम्युनिकेट करेगा, बातचीत करेगा, एंड डेफिनेटली यहाँ पर कुछ व्यूअर्स के लिए हो सकता है कि वर्क के जरिए आपकी तरफ आए, ठीक है, वर्क के जरिए, प्रोफेशन के जरिए आपकी तरफ आएगा इस। लेकिन ना यहाँ पर कुछ मैटर मुझे क्लोज करता हुआ दिख रहा है ये पर्सन, तभी जाके ये पर्सन आपकी तरफ आएगा। तो ये क्लू रहेगा कुछ व्यूअर्स के लिए गाइस, ठीक है। पास रिश्ता हो सकता है, फिनेंशियल कंडीशन हो सकता है, फैमिली इशू हो सकता है, तो जो भी मैटर ये क्लोज करेगा तभी जाके रिश्ता ये पर्सन आपकी तरफ आएगा। दिसंबर तक आ जाएगा। कुछ व्यूअर्स के लिए छह महीने का टाइम मुझे यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है। ये पर्सन की राशि मैंने ऑलरेडी बताई है, taurus होगा, कैप्रिकॉन है, कैंसर पाइसेस स्कॉर्पियो है, एरिस लियो सेजिटेरियस है, taurus होगा, कैप्रिकॉन है, जेमिनी libra एक्वेरियस में मुझे दिख रहा है गाइस, ठीक है। लेकिन इस पर्सन के ना ड्रीम्स के थ्रू कुछ मैसेजेस आपको मिलेंगे गाइस, ठीक है। आपको भी मिलेंगे, इस पर्सन को भी मिलेगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर ना आप लोग डेफिनेटली एक दूसरे को पसंद करने पसंद करने वाले हो गाइज, ठीक है। आप दोनों की चॉइस रहेगी, आपकी चॉइस के हिसाब से आपकी शादी होगी। पाइल नंबर टू, ये बात आपको जाननी है, दोनों की चॉइस यहाँ पर मैटर करेगी, तभी जाके आपकी शादी जो इस पर्सन से होगी, इस रिश्ते के साथ होगी। पाइल नंबर टू जो आपकी तरफ आएगा, ठीक है। सो क्लियर है आपके लिए। तो यहाँ पर आ, कुछ इनिशियल्स हम लेते हैं पाइल नंबर टू के लिए, कुछ इनिशियल्स, कुछ चीट्स हम लेंगे आपके लिए, राइट। तो फटाक से देखते हैं। एम है यहाँ पर, ए है, ई है, एस है, जी है, ये रेक्टेंगल है, एन है, बताती हूँ मैं क्या है ये, बी है, डब्ल्यू है, एक्स है। तो कुछ व्यूअर्स के लिए एक्स हो सकता है, अगर आप एक्स मांग रहे हो तो एक्स आ जाएगा, अगर आप न्यू मांग रहे हो तो न्यू भी आ जाएगा। हालांकि चॉइस आपकी है, दो चॉइसेस आपके लिए है गाइज, आपकी चॉइस है कि किसको चूज करना है, ठीक है। फाइव नंबर उनका रह सकता है, आई रह सकता है उनका, ठीक है। बी है इनिशियल्स, ए अगेन निकला है, ए, ए की एनर्जी ज़्यादा है यहाँ पर, ठीक है। के है यहाँ पर, फोर है तो फोर ए पाँच तो नौ है, हो सकते हैं कुछ व्यूअर्स के लिए, ठीक है। डी है उनका इनिशियल, ठीक है। यस, तो ये इनिशियल से नहीं भी रहे ना गाइस तो वरी नहीं करना है, क्योंकि general reading है, ये आपकी पर्सनल रीडिंग नहीं है, ठीक है। रेक्टेंगल है तो ये से चारों तरफ से आपके लिए ना ट्राई करेंगे, चारों तरफ से आपके लिए एफर्ट्स करेंगे। पाइल नंबर टू, इस रिश्ते को बचाने के लिए, आपकी तरफ आने के लिए चारों तरफ से ट्राई करेंगे, ठीक है। या साम दाम दंड भेद सब कुछ ट्राई करेंगे, यानी ये रिश्ता, ये ये पर्सन आपकी तरफ आ जाएगा, ठीक है। अगर फैमिली इशू है, फैमिली मैटर है, फिर भी ये पर्सन रिजॉल्व करेगा आपके लिए, pile number two. And that's why मैंने कहा साम दाम दंड भेद करके ये पर्सन आपकी तरफ आ ही जाएगा, बढ़ ही जाएगा, ठीक है। यस, तो यहाँ से एज डिफरेंस देखते हैं, नौ से बारह साल का डिफरेंस रहेगा आप दोनों में, ठीक है। उसके बाद देखते हैं ये एज रहेगी उनकी पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस और तीस, ठीक है। या तो उनकी एज हो सकती है आप, या यहाँ और है तो forty six, forty seven, forty eight, forty nine, fifty. मैंने ऑलरेडी बताया था कि यहाँ पर ना आप लोगों की उम्र ज़्यादा हो सकती है गाइस, तो आपके हिसाब से ही ये एज क्राइटेरिया निकला है। तो आपकी फ्यूचर स्पाउस की उम्र ज़्यादा नहीं है आपसे, आप दोनों सेम हम उम्र रहेंगे या फिर सेम उम्र रह सकते हैं, ठीक है, या कम ज़्यादा रहेगी, लेकिन आ, मुझे ज़्यादा एज डिफरेंस यहाँ पर नहीं दिख रहा है। पाइल नंबर टू, हाँ यहाँ पर ना रिलीजन का इशू हो सकता है, रिलीजन डिफरेंसेस हो सकते हैं, आपका कॉम्प्लेक्शन डिफर हो सकता है, एक कॉम्प्लेक्शन फेयर हो सकता है, एक कॉम्प्लेक्शन ब्लैक हो सकता है, different city, different city different country से भी हो सकते हो। पाइल नंबर टू, ओके, आपकी फ्यूचर स्पाउस।
एंड साथ ही साथ ये एनआरआई भी हो सकता है कुछ व्यूअर्स के लिए, डिफरेंट कंट्री से भी रहे, लेकिन आप दोनों में ना डिफरेंसेस रहेंगे पाइल नंबर टू, ठीक है, डिफरेंसेस रहेंगे। एंड हम बोलते हैं ना opposite poles attract each other, तो उसी टाइप का ये रिलेशनशिप आपका रहेगा गाइस, ठीक है। नो डाउट है सिंगल्स के लिए रीडिंग है, लेकिन ये ऐसा रिश्ता आएगा आपके लिए गाइस, ये ऐसा प्रपोजल आएगा कि जहाँ पर आप दोनों में डिफरेंसेस है फिर भी आप दोनों पोल अट्रैक्ट हो जाओगे एक, एक दूसरे के लिए, एंड तभी जाके आपकी शादी हो जाएगी। ये मुझे यहाँ पर लव मैरिज ही दिख रही है। एंड अगर आप अरेंज मैरिज के थ्रू ही जाना चाहते हो तो आपके चॉइस के हिसाब से आपकी शादी होगी। पाइल टू क्लियर है आपके लिए। तो यहाँ से कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स भी हम देखते हैं पाइल नंबर टू आपके लिए, ठीक है। आपके फ्यूचर स्पाउस के कुछ कैरेक्टर्स क्या रहेंगे, क्या उनका प्रोफेशन रहेगा, ये भी हम चेकआउट करते हैं। इंजीनियर रहेंगे यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर फार टू योर लोकेशन मैंने ऑलरेडी कहा था, far to your location, different city, different state, different country से भी रहेंगे। ऑनलाइन से आप लोग जुड़ेंगे, ये भी मैंने कहा था, ठीक है। काफ़ी चैटिंग आप लोगों की होगी, ओके। अट्रैक्टिव रहेंगे काफ़ी ये। उसके बाद है यहाँ पर इंटररेशियल, मैंने ऑलरेडी कहा था आपको इंटररेशियल मैरिज भी आपका रह सकता है, ठीक है। Inter religion, interracial, matrimonial site से आप लोग जुड़ेंगे, पाइल नंबर टू। उसके बाद है यहाँ पर या L G B T I Q community, तो सेम जेंडर से भी आप लोग रह सकते हो, कुछ व्यूअर्स के लिए है। राउंड फेस उनका रहेगा, फ्रेंच बेड ये रखते रहेंगे, ठीक है। नेवी फोर्स में रह सकते हैं, इनका प्रोफेशन रहेगा ये। एक, चार, ग्यारह, पंद्रह, इक्कीस, बाईस और अट्ठाईस ये उनके बर्थ डेट रह सकते हैं additional. B F H D R U Y, sorry O R U Y, तो ये उनके, अ, कुछ इनिशियल्स रहेंगे पाइल नंबर टू के लिए। Then you have your, let's see, या इट्स मिलिट्री, मिलिट्री मैन रहेंगे, आर्मी फोर्स में रह सकते हैं, थिक आईब्रोज रहेंगे आपके फ्यूचर स्पाउस के। Then you have destined partner ही है गाइस। हमारे रीडिंग का टॉपिक क्या था? destined partner. कौन है आपका destined partner, कौन है आपके भाग्य में? देखिए आपका destined partner ही है। एंड दैट्स वाई आपकी यहाँ पर लव मैरिज होती हुई मुझे दिख रहा है। आपकी चॉइस के हिसाब से आपकी शादी होगी गाइस। पाइल टॉप को चिंता नहीं करनी है, कॉन्फिडेंट रहिए, चिंता ना करिए, ठीक है। एंड दो, दो मझदार पे ना रहिए गाइस, कंफ्यूज ना रहिए, ठीक है। स्पिरिचुअल रहेंगे काफ़ी आपके फ्यूचर स्पाउस, डॉक्टर रह सकते हैं, हीलर रह सकते हैं, ठीक है। उसके बाद है यहाँ पर क्लीन शेव रहेगा इनका, फ्रेंच बेड भी था एंड क्लीन शेव भी रहेगा, ओके। फिट एंड मस्कुलर रहेंगे काफ़ी। उसके बाद है ड्रिंक्स इनको पसंद रहेगा या फिर ओकेजनली लेते रहेंगे। उसके बाद यहाँ पर फैटी रहेंगे थोड़े से, गोलू मोलू टाइप के रहेंगे। Then you have your broad shoulders रहेंगे इनके, ओके। एंड, uh, जर्नलिस्ट रह सकते हैं कुछ व्यूअर्स के लिए प्रोफेशंस। टॉल रहेंगे, आपसे टॉल रह सकते हैं, ठीक है। या उसके बाद साउथ वेस्ट डायरेक्शन से रहेंगे, आपके लिए डायरेक्शन निकला हुआ है। एंड ओवल फेस, ओके, ये ओवल फेस का रहेगा, ठीक है गाइज। तो ये थी पाइल नंबर टू आपके लिए reading relates to your destined partner, कौन है आपके भाग्य में, इसके चलते हमने रीडिंग देखी है। एंड आई होप गाइज आपसे रेजोनेट जरूर करा होगा। यस, मुझे कमेंट्स में बताना ना भूलिए, साथ ही साथ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। So thank you for listening, bye bye, take care, God bless you and love you all.